कि यह वी वह भी टुएंग की नाइग और इस्पुन को मैं सेबेंगेज सी ज्वादा टाइम यूज करो तो इसलिए मैं आप लोगों के लिए लेकर आगया हो इस्पुन का फुल रिव्यू प्रोस एंट कॉंस के साथ हर एक चीज के बारे में आज हम बात करने वाले गेज़ तक देखो तो चाहलो विना के में लेता है आज का विग सुरू करते हो सबसे बहले गेज़ाइन से सुरू करते हो डिजन मेरे को काफी अच्छा लगा क्योंकि यह पर बैक सागे में ग्लास बॉगे यूज किया है और यह पर काला चंजिंग बैक मिलता है जो देखने में का इस पून को यूज कर पाया था और इस पून को जब मैंने वीना बैक से यूज किया था हातों का निसान बगरा होंकि दाग बगरा इतना जल्दी नहीं आ रहा था जो मुझे काफी अच्छा लगा और यह फोन आने वाला है फूल फूल फ्यू गिस्प्ले के साथ क्योंकि चल्व में 500 सल्टी कैमरा में जाएक है जो कि काफ गिस्प्ले के साथ आने वाला है तो लूक देखने में काफी अच्छा लगा मेरे को कैसा लगा यह फिश्प्ले रहने वाला है 6.7 एट इंच एफटी प्लस रिजूलेशन न का एमूलेग गिस्प्ले यह फिश्प्ले जो जो क्वाइट के भाई मुझे काफी अच्छा लगा और यह पर 120 हाया रिफ्रेस्ट रहने वाला है इसलिए मैं एजली इस्पॉन को यूच कार पाया था उससी के मेरेको पॉब्लेम नहीं लगा था यूच काने के कम जो एक्स्पेंस मेरेको लगा था काफी वड़ी ऐसा और जब मैंने आउट्डोर में बाहर में लेकार यूच के था उससी के मेरेको पॉब्लेम नहीं लगा था जो आउट्डोर ब्राग्निस भाई काफी आच्छा रहने वाला है इस पॉन में और यह पर इंगिस प्लें काफी फार्श का टैप कर रहा है जल्दी-जल्दी फिंगर यह पर जब मैंने आंतुतु स्कोर को रांग कै था शिक्स लाग के ऊपर यह पर इसका आन्तुतु स्कोर आया था और इस पॉन में गेम को प्ले के था था घटनी के लिए गेमिंग के लिए एफोन आच्छा होने वाला है और यह पर 1GB RAM के साथ 120GB टोरश्ट मिलता है यह पर यह पर 1GB RAM रहने वाले यूए फेस्ट टोरश्ट के साथ आने वाले नॉर्माल यूज के लिए अच्छा होने वाले नॉर्माली जाप मैं यूज बेगरा किया था उससी के भी मेरे को पॉब्लिम नहीं लगा था नॉर्माली मैं इस पून को अच्छी तरीके से यूज कर सब्सक्राइब कर देख सकते हैं यूज को अच्छा लगा और अल्ट्रा वाइड एंगल लिंस और दो मेगा पिक्चल का एक डेप सेंसर सेल्फी में मिल जाएगा यहां फिफ्टी मेगा पिक्चल का सेल्फी कैमरा आप बैक एंड फॉन में 4K 30 एपेस में वीडियो को रेक सबस्कायों सब्सक्राइब यहां वाएगा तक जब राख रहताया अक एक केमरा से निकल genres हृक उड्म यह तक 6-7 गंड कंग तक को यूच कर पाया था और जब में चार्च खतम हो गया था जल्दी चार्च कर पाया था क्योंकि यह पे 80 वाट का फास्ट का पास्ट बोक्स के अंदर दर काफी अच्छी वाद है भाई बोक्स के अंदर वीवों ने चार्चर को प्रोवाइट किया तो वैकर बेकप मैं कहने वालो एवारेच रहने वाले बारे में बात करते हैं आउट बॉक्स लॉंच हो एंगवर 13 के साथ और फांटास इसका लेकिस आपडेक्ट मिल जाएगा सिंगल स्पीगर के साथ आने वाले ड्यूज़ माइक रहने वाले हैं और यह पर मेमोरी करको आप यह पर नहीं यूज़ कर सकतो और बात कर सकते हैं इसका था कि 3,000 रूपिस लेकिन सेल में इसको मैं पार्टिस के ओ थाटी थाज़न रूपिस में तो थाके थाज़न रूपिस में भी देखा जाए तो भाई स्मार्टफोन लेने के लिए सोचो तो इस्पून के पास जरूर्ट आप चेक आउट कर सकतो आपका क्या ओपिनियन आप इस्पून को पर्चेस करना चाहते हूं कि नहीं आप मुझे कमंड में बिता सकतो उमीद कर तो आचका जो वेडियो आपको थोड़ा सा पसंद आ रह तो इस वीडियो में इतना ही मिलता है अगले निव वीडियो में तब तक लिए वाई वाई केक किया